तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Whatsapp के नए अपडेट के बारे में और एक नए कमाल के नए फीचर के बारे में। दोस्तों आपको पता होगा Whatsapp की प्राइवेसी को लेकर हर बार कुछ ना कुछ अपडेट चल रहा था। आज उनमें एक नया अपडेट किया और एक नया फीचर को वहाँ पर जोड़ दिया गया है, जो कि है एंड टू एंड इनक्रप्टेड को लेकर। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा Whatsapp की जो चैट होती है वो एंड टू एंड इनक्रप्टेड होती है। अगर आपको पता नहीं कि एंड टू एंड इनक्रप्टेड होता क्या है तो उसके लिए एक मैंने वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि Whatsapp ने वहाँ पर एक नया फीचर ये जोड़ दिया गया है कि जब भी अगर आप अपने मोबाइल का सॉरी Whatsapp का बैकअप लेंगे तो अब वो भी एंड टू एंड एनक्रिप्टेड होने वाला है। जैसा कि अगर आप पहले कोई बैकअप लेते थे वो एंड टू एंड एनक्रिप्टेड नहीं होता था, उसको ईजिली कहीं भी एक्सेस किया जा सकता था। बट अब अब क्या हो गया है, अब आप बैकअप को भी एंड टू एंड एनक्रिप्ट कर सकते हैं। इससे होगा क्या, आपके अलावा उस उस बैकअप को कोई भी रिस्टोर नहीं कर पाएगा, या बोल सकते हैं उसमें कोई भी डेटा को कोई रीड नहीं कर पाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा कमाल का फीचर है। इसको कैसे इनेबल करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Whatsapp के नए अपडेट के बारे में और कमाल के नए फीचर के बारे में, जो कि एंड टू एंड इनक्रिप्टेड के बारे में, बैकअप के ये है क्या, कैसे उसको यूज़ करेंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में, या अगर आप आईफोन यूज़र हैं तो आपको अपने आई स्टोर में जाना होगा। फिलहाल ये जो अपडेट आया है Whatsapp के बीटा यूज़र के लिए आया है। अगर आप बीटा यूज़र नहीं है तो आपको थोड़ा वेट करना रहेगा, और अगर आप बीटा यूज़र भी हैं तो उनके लिए रैंडम यूज़र के लिए आया है। तो आपको जाना होगा Whatsapp के अंदर, Whatsapp पे जाना है, Whatsapp को अपडेट कर लेना है आपको अपना। अपडेट करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको जाना है या मोबाइल की सेटिंग पे, सॉरी Whatsapp की सेटिंग पे, Whatsapp की सेटिंग पे जाएंगे, यहाँ जाना है आपको चैट्स में, चैट्स में जाएंगे, नीचे आपको मिलेगा चैट बैकअप का ऑप्शन, आपको उसके अंदर जाना है। वहाँ जाएंगे तो आप देख रहे हैं आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है जो कि है end to end encrypted backup, जो कि पहले नहीं आता था। पहले आपको सिंपल बैकअप वाला ऑप्शन मिलता था कि अगर आपको बैकअप करना है तो सिंपल आपने यहाँ बैकअप पे क्लिक करा और ये सिंपल बैकअप हो जाएगा। आप देख रहे होंगे ये सिंपल बैकअप हो गया। बट अब आपको यहाँ पर मिल गया end to end encrypted backup, मतलब कि अब अगर आप अपना बैकअप बनाएंगे वो पूरा तरह से सिक्योर्ड रहेगा, कोई भी उसको एक्सेस नहीं कर सकता। तो कोई भी उसको एक्सेस नहीं कर सकता। आप देख रहे होंगे यहाँ पर अगर आप इसको पढ़ेंगे, यहाँ पर When turn on your backup will be end-to-end encrypted, no one's, not even WhatsApp will be able to access it. जैसा कि मैंने बताया, अगर आप इसको इनेबल कर लेंगे तो कोई भी इसको एक्सेस नहीं कर सकता, इवन Whatsapp तक भी इसको रीड नहीं कर सकता इसको। उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है टर्न ऑन पे। जैसे ही टर्न ऑन पे जाएंगे तो आपसे फिर पूछेगा to protect your end to end encrypted backup create a password, you will need this password to restore your backup. मतलब कि आपको एक यहाँ पर पासवर्ड बनाना है, उस पासवर्ड को आपको हमेशा याद रखना है कि जब भी आप उसको रिस्टोर करेंगे बैकअप को तो आपको वो पासवर्ड डालना रहेगा। अगर आप वो पासवर्ड भूल जाएंगे तो आप कभी उसको रिकवर नहीं कर पाएंगे अपने बैकअप को। क्यों? तो हमेशा याद देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ, if you forget your password, lose lose your phone, WhatsApp can not help you to recover your your backup.
उनने साफ कह दिया अगर आपने वहाँ पर बैकअप को भूल गए, सॉरी बैकअप का पासवर्ड भूल गए या फिर आपका मोबाइल घूम गया तो आप उसको रिकवर नहीं कर सकते। यहाँ पर साफ साफ लिखा है। यहाँ दो तरीके से आप पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं, एक क्रिएट पासवर्ड या यूज 64 डिजिट का इनक्रप्टेड वाला की वाला पासवर्ड। तो आप तो यहाँ पर आपको वहाँ पर पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है। क्रिएट करने के लिए जाना है आपको क्रिएट पासवर्ड पे। यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करते टाइम यहाँ पर लिखा हुआ है आपको कम से कम छः छः नंबर का या छः डिजिट का छः करेक्टर का पासवर्ड बनाना है, जिसके अंदर एक लेटर कंपलसरी है। तो मैं ऐसे ही नॉर्मल सा एक पासवर्ड बना लेता हूँ, लाइक मैंने S one two three four five six. फिर यहाँ पर आके आपको वही का वही पासवर्ड दोबारा डालना है। फाइनली ये हो चुका है। फिर अब आपसे पूछने वाला है the encrypting process will be complete in the background, you will be take time. तो आपको थोड़ा टाइम भी लेने को बोल रहा है। When is complete you can use phone and WhatsApp like usually do. आपको Whatsapp में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक करेंगे। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद इनेबल की प्रोसेस चालू हो जाएगी। आपको दिख रहा होगा, मैं आपको इसको यूज़ करके ही बताऊंगा कैसे आप इसको रिस्टोर करेंगे। तो ये आपसे पासवर्ड मांगने वाला है, तो उस सब चीज़ों को पूरा कंप्लीट करके बताने वाला हूँ। यहाँ पर जब बैकअप कंप्लीट हो जाएगा, यह बैकअप कंप्लीट हो गया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी जो फाइल बनती है बैकअप की वो किस नाम से बनती है और नॉर्मल जो होती है वो किस नाम से होती है। आप यहाँ जाएंगे Whatsapp कॉम में, Whatsapp में यहाँ पर जाएंगे बैकअप में, सॉरी यहाँ जाएंगे डेटाबेस में, यहाँ जाएंगे आप बैकअप में, तो आप देखेंगे अब जो इसकी बैकअप की जो फाइल बन रही है क्रिप्टेड 55 आपको दिख रहा होगा, जो कि अगर आप नॉर्मल बैकअप बनाते हैं विदाउट एंड टू एंड वो क्रिप्टेड 14 पे बनती है। अब ये 15 पे बन रही है, मतलब पूरी फाइल आपकी एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है। अब इसको यूज़ कैसे करेंगे अब मैं आपको वो भी बताने वाला हूँ। क्रिएट तो हो गया, अब इसको यूज़ कैसे करेंगे बोल सकते हैं, इस बैकअप को कैसे आप रिस्टोर करेंगे वो आगे मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मैंने Whatsapp को अनइंस्टॉल करके रिस्टोर कर लिया ताकि आपको पता लगा सकूं कि कैसे आप उस बैकअप को रिस्टोर कर पाएंगे। यहाँ पर मैं आ गया हूँ एग्री एंड टर्म पे और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल के उसको प्रोसेस करता हूँ। तो दोस्तों मोबाइल नंबर डालने के बाद वहाँ पर लॉग ओ टी पी से लॉगिन हो गया, बट मैंने वहाँ पर टू स्टेप वेरिफिकेशन लगा के रखा था, तो यहाँ पर टू स्टेप वेरिफिकेशन वाला मुझे कोड डालना होगा। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर होगा क्या, जो मैंने बैकअप लिया था उस बैकअप को मैं यहाँ पर चढ़ाऊंगा तो आप देखेंगे वो आपसे मांगने वाला है कि कैसे आप इसको रिस्टोर करेंगे, तो आपसे वो वाला पासवर्ड ज़रूर मांगेगा जो कि आपने एंड टू एंड इनक्रिप्टेड करा था। आप देख रहे होंगे बैकअप फाउंड पे आ चुका है, end to end encrypted backup आपको मिल चुका है। Restore your message media from your phone internal storage, we do not restore now, we not be able to restore later. तो दोस्तों यहाँ पर अब क्या करना है, end to end, end to end encrypted मिल गया है आपको। अब इसको यूज़ कैसे करें, अब इसको आपको तो दोस्तों इसको रिस्टोर करना है आपको, तो रिस्टोर करने पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है रिस्टोर पे। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना है, जो भी आपका पासवर्ड था। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो आप फॉरवर्ड पे ट्राई करेंगे तो कुछ होता है क्या, मुझे आइडिया नहीं, कुछ होगा, बट वो आपको एक पेज पे ले जाएगा। वहाँ पर देखते हैं क्या है, क्रिएट आपसे पासवर्ड को पूछ रहा है, बाकी और कुछ नहीं है। यहाँ पर आपको वही पासवर्ड डालना रहेगा, या फिर I use an encrypted key inside, तो क्रिप्टेड की आपको याद है तो वो डालना रहेगी। अगर आपको कुछ भी याद नहीं है तो आपको यहीं पासवर्ड पर डालना है, जो भी आपने पासवर्ड बनाया, जो कि मैंने बनाया था S one two three four five six. जैसे ही मैं यहाँ पासवर्ड डालूंगा वो वेरीफाई होगा और पूरा डेटा मेरा बैकअप हो जाएगा और मेरे सारी चैट्स वहाँ पर रिकवर हो जाएंगी। तो बहुत ही कमाल का नया फीचर लगा है मुझे वाला कि कैसे एंड टू एंड बैकअप कर पाएंगे और कैसे उसको रिस्टोर करेंगे। तो पूरी डिटेल मैंने आपको यहाँ पर बताई। ये थोड़ा टाइम लेगा प्रोसेसिंग में वेरीफाई करने पे, उसके बाद वो हो जाएगा, थोड़ा वेट कर लेते हैं। फाइनली आप देख रहे हैं ये हो गया है और बैकअप होना चालू हो गया है। बैकअप पूरा डन हो गया है। या नेक्स्ट करूँगा, या नेम मांग रहा है, नेम डाल दिया मैंने, और फाइनली पूरी मेरी चैट्स वहाँ पर रिकवर हो जाएंगी, वो भी सेफली, ताकि कोई भी उसको रीड नहीं कर सके जिस चैट्स के थ्रू मैंने वहाँ पर उसका बैकअप एंड रिस्टोर किया। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एंड टू एंड बैकअप आपको दिख रहा होगा और मैंने यहाँ से इसको डन भी करा। वापस आपसे टू स्टेप वेरिफिकेशन कोड मांगेगा जो भी आपका था, और मेरी सारी चैट्स यहाँ पर वापस आ गई, आपको दिख रही होगी दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आई हो तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें दोस्तों। हो क्या रहा है, बहुत सारे लोग मेरी वीडियोज़ को देखते तो हैं बट मेरे को Subscribe नहीं कर रहे हैं। प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि आपको ऐसी वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिले और मैं बहुत जल्दी टेन के तक पहुंच पाऊँ दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और मुझसे अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हैं, और मुझे चाहे तो आप फेसबुक पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you दोस्तों।